Hi friends, welcome to Arya Career Academy. तो आज हम लोग METAL Disease के बारे में देखेंगे और ये जो डिजीज़ हम यहाँ पर प्रोवाइड किए हैं ये रेलवे में ALP Technician और group d का जो एग्ज़ाम हुआ है प्रीवियस एग्ज़ाम, लगभग 20 बार हर एक क्वेश्चन को पूछा गया है। तो इसीलिए इसको किसी भी हाल में याद कर लीजिए, क्योंकि ये इतना इम्पोर्टेंट है कि 110% हो सकता है कि आपके सेट में आए ना आए, मगर ये आएगा ज़रूर। हो सकता है आपके सेट में आ जाए, ठीक है। मगर इस क्वेश्चन को मतलब Railway Exam लिया है और ऐसा हो ही नहीं सकता है कि ये क्वेश्चन ना दिया हो, तो इसीलिए ये इम्पोर्टेंट है। है पाँच ही डिजीज मेटल का, मगर ये सारा का सारा हर बार पूछा गया है, चाहे वो अप्रेंटिस का ही एग्ज़ाम क्यों नहीं हो रेलवे का, तो उसमें भी इस डिजीज़ को पूछा गया है। तो अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए, ताकि कोई भी नया नोटिफिकेशन या अपडेट हो तो आपको वीडियो मिलता रहे। साथ साथ में लाइक बटन भी दबा दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज का हम लोग चालू करते हैं। तो सबसे पहला METAL Disease हम लोग देखेंगे क्रोमियम एंड आर्सेनिक। तो देखिए क्रोमियम और आर्सेनिक से दो चीज़ होता है। अगर आप खाना मतलब कि जैसे कि पानी, ये वाटर, वाटर से डिजीज होता है, ठीक है। तो क्रोमियम और आर्सेनिक जैसे कि जो प्लांट में काम करते हैं या फिर जो खेत में काम करते हैं और मानते हैं कि खेत में आर्सेनिक का मात्रा ज़्यादा है, तो देखिए आर्सेनिक से ये जो हाथ और पैर में जो होता है ना, ये छेद छेद टाइप का हो जाता है पूरा का पूरा पैर में। तो इससे क्या हो सकता है, कैंसर हो सकता है और हाइपो, हाइपरक्रेटोसिस हो सकता है। तो ये दोनों नाम याद कर लीजिएगा कि क्रोमियम और आर्सेनिक से दो डिजीज होता है, कैंसर होता है, हाइपरक्रेटोसिस होता है, और ये वाटर से होता है, वाटर डिजीज है, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा और ये पूछा गया है हर बार। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कैडमियम डिजीज। कैडमियम मेटल का नाम है। कैडमियम मेटल को अगर ज़्यादा लेने से आपको कौन सा डिजीज होता है, इटाई इटाई डिजीज हो जाता है। इटाई इटाई डिजीज में होता क्या है कि जैसे देखिए आपका हड्डी है, हड्डी कैल्शियम से बना रहता है, और जैसे ही कैडमियम मेटल जैसे कि आप ज़्यादा कंज्यूम करते हो, जैसे हम लोग सब कुछ खाना खाते हैं तो मान लीजिए धान उपजाया गया, उसमें जब कैडमियम का मात्रा ज़्यादा, जैसे खाद डाले, बहुत सारा चीज़ डाले, तो कहीं कहीं पर मान लीजिए कि फैक्ट्री के इर्द गिर्द में धान का खेती हुआ है और वहाँ पर वो फैक्ट्री किसका है, कैडमियम का है, तो उसमें कैडमियम का जो पानी है, मतलब फैक्ट्री का पानी जो है वो चला गया उस खेत में पैडी के, और जो पानी में था वो था कैडमियम। तो कैडमियम आपको जब कैडमियम वाला पानी खेत में चला गया तो वो जो धान मतलब कि जो राइस उपजेगा वहाँ से, उसमें कैडमियम का मात्रा क्या हो जाएगा, ज़्यादा। और कैडमियम का मात्रा ज़्यादा हो जाएगा तो जब आप लोगे, जब आप खाओगे तो उससे क्या होगा, आपका लीवर और किडनी को अफेक्ट कर देगा वो। और क्या करेगा, जो आपका हड्डी है, जैसे आपका हड्डी जो है पहले कैल्शियम से बना हुआ था और जैसे ही उसके अंदर कैडमियम का मात्रा बढ़ेगा तो आपका हड्डी क्या हो जाएगा, टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। और आपका मतलब कि आपका बोन ऐसा हो जाएगा कि वो काम मतलब कि लचीला हो जाएगा एक तरह से। आप धीरे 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 करके आपका हड्डी गलने चालू हो जाएगा। अगर आप कैडमियम का रेगुलर बेसिस पर सेवन करते गए तो एक ऐसा समय आ जाएगा कि आप खड़े नहीं हो पाओगे, आपका पैर हाथ सब कुछ हड्डी आपका बोन मैरो गला देगा, आपके शरीर में खून का कमी हो जाएगा और आप लिटरली में लास्ट जाकर स्वर्ग सिधार जाओगे, मतलब मर जाओगे। तो ये याद रखना है कि कैडमियम से कौन सा डिजीज होता है, इटाई इटाई डिजीज होता है। और ये रेलवे के हर साल एग्जाम में, जिस साल भी एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया इटाई इटाई डिजीज किससे होता है, कौन से मेटल से होता है। चलिए देखिए मरकरी से कौन सा डिजीज होता है, तो मरकरी से दो डिजीज है जो इंपॉर्टेंट है, जो हर साल पूछा गया है, मीनामाटा डिजीज और पिंक डिजीज। ठीक है, ये पूछा जाएगा कि मीनामाटा डिजीज कौन से मेटल से होता है, तो मरकरी से होता है। देखिए मीनामाटा डिजीज में क्या होता है, इसमें क्या हो जाता है कि आपका हड्डी टेढ़ मेढ़ हो जाएगा, मतलब टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा आपका हड्डी, आप कोमा में चल, आपका पहले तो पेन होगा पूरा, उसके बाद आप कोमा में जाओगे, कोमा के बाद आप स्वर्ग सिधारोगे। ठीक है, तो इसमें भी बहुत ही खतरनाक है। इसमें क्या होता है, मरकरी का मात्रा, जैसे देखो आप कोई भी फूड कंज्यूम करते हो, जैसे आप मैगी लेते हो तो मैगी में आप पीछे में देखना लिखा रहता है लीड इतना परसेंट, कैडमियम इतना परसेंट, मरकरी इतना परसेंट, तो वो मात्रा सही होना चाहिए। अगर किसी भी खाना में आपके, जैसे ये भी वाटर डिजीज है, ठीक है, ये याद रखिएगा, अगर खाना आप खा रहे हो कहीं पर और उसमें कैडमियम का मात्रा मतलब कि ज़्यादा है तो उससे भी डिजीज हो जाएगा। मरकरी का मात्रा ज़्यादा है तो मरकरी का मात्रा ज़्यादा हो जाएगा तो आपको मीना माटा डिजीज होगा। और रेगुलर बेसिस पर कंज्यूम करना, ऐसा नहीं है कि आप एक बार कंज्यूम कर लिए तो हो जाएगा, आप रेगुलर बेसिस पर मरकरी खा रहे हो, इससे आपको पता नहीं चलेगा, इसलिए कि मरकरी जब आपके खाना में डिजोल्व है तो वो टेस्टी होता है। जैसे कि आप लोग सुने होंगे कि कुछ दिन पहले मैगी को बंद किया जाता है, क्यों? क्योंकि उसमें लीड का मात्रा ज़्यादा हो गया था और लीड के मात्रा ज़्यादा होने से वो भी बीमारी अभी हम आपको बताएंगे। तो इसी तरह जब आप खाना खाते हो तो उसमें यदि मरकरी का मात्रा ज़्यादा हो जाता है तो मीना माटा डिजीज हो जाएगा, आपका हड्डी टेढ़ा हो जाएगा, टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, उसके बाद आपका हेल्थ पूरा डाउन हो जाएगा, आप कोमा में चले जाओगे, पूरा मतलब कि आपका शरीर ऐसा हो जाएगा ना कि आप लिटरली स्वर्ग सिधारोगे। और पिंक डिजीज होता है, मरकरी से दो डिजीज होता है, एक तो मीनामाटा डिजीज हो गया, एक हो गया पिंक डिजीज। अगर मरकरी आप ज़्यादा कंज्यूम किए हैं तो आपका हाथ पैर पूरा एकदम पिंक कलर का हो जाएगा। तो उसका क्यूरेबल है डिजीज़ का, ये सारा डिजीज़ क्यूरेबल है, ऐसा नहीं है कि आपको हो गया तो आपको आपके ठीक नहीं किया जा सकता है, मगर एक समय रहते ठीक करना होता है। ऐसा नहीं कि एकदम वर्स्ट कंडीशन में आप जा रहे हो तो दिक्कत हो जाएगा। अगर आपका ब्रेन डैमेज हो गया, आप कोमा में चले गए, तो मोस्ट प्रोबेबली मान के चलो कि ऊपर जाना निश्चित हो गया है। तो इसीलिए ये सब पहले डायग्नोसिस हो जाए तो बहुत अच्छा मतलब कि क्योर किया जा सकता है इसको। चलिए देखते हैं मेटल क्या है, लीड। और लीड से कौन सा डिजीज होता है, एनीमिया और नेफ्रोपैथी। तो देखिए एनीमिया कैसे होता है, अगर लीड का मात्रा ज़्यादा हो गया तो आपको कौन सा रोग हो जाएगा, एनीमिया। एनीमिया देखिए अधिकतर औरतों में पाया जाता है। एनीमिया का ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। एनीमिया हो जाता है, आयरन के कमी से भी एनीमिया होता है, ये नहीं है कि लीड से ही होता है, आयरन के कमी से कमी से भी एनीमिया होता है और लीड के भी कमी से एनीमिया होता है। और दूसरा है नेफ्रोपैथी, तो नेफ्रोपैथी भी होता है। नेफ्रोपैथी में क्या होता है, नेफ्रो का मतलब होता है आपका क्या, नेफ्रॉन, किडनी, इसमें किडनी अफेक्ट हो जाता है टोटल का टोटल, ठीक है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो लीड पॉइजनिंग में क्या होता है, पहले हेडक होगा, इरिटेशन होगा, आपको सेंसेशन पैदा हो जाएगा, डिफिकल्ट होगा स्लीपिंग, आपको नींद नहीं आएगा, एडोमिनल पेन होगा, पुअर मतलब कि आपका सब कुछ खराब हो जाएगा एक तरह से मान लीजिए। जितना भी आपका शरीर का नॉर्मल प्रोसेस है उस सबसे आप हाथ धो बैठोगे, मतलब कि आपको हेडक रहेगा, नींद नहीं आएगा, रेगुलर उसका आपको मतलब कि आप पूरा थके थके से रहोगे, आपका कैपेसिटी घट जाएगा, किसी भी चीज़ को करने का धीरे धीरे करके कैपेसिटी घट जाएगा। एडमिनल मतलब कि आपके अंदर का जो अंतड़ी पतड़ी उस सब में दर्द का बढ़ जाएगा। ये सारा चीज़ इसका है बिहेवियर, ठीक है। तो इसको भी याद रखिए कि लीड से कौन कौन सा डिजीज होता है, एनीमिया और नेफ्रोपैथी। तो ये दो डिजीज हो गया। देखिए ये जितना भी डिजीज हम बताए हैं ये मेटल से आधारित डिजीज बताए हैं और बुक में भी इतना ही मेंशन है। और हर एक एग्जाम में रेलवे के आप बुक उठाइए पिछले चालीस साल का, और अगर दो सेट किए तो दो सेट में एक डिजीज ये मिल जाएगा आपको। तो इसीलिए इसको आप रट लीजिए। और नेक्स्ट में हम आपको अलग डिजीज़ प्रोवाइड कराएंगे जो अलग ये सारा का सारा वाटर से डिजीज़ होने वाला था, किससे, वाटर पॉल्यूटेंट से डिजीज़ होने वाला था, ठीक है। अगले में हम माइंस से रिलेटेड बताएंगे कि जो कॉटन में काम करते हैं उनसे क्या होता है, जो मरकरी के जैसे कि जहाँ पर कोल निकलता है वहाँ पर क्या होता है, उलन इंडस्ट्री में जो काम करते हैं उनको कौन सा डिजीज होता है, तो वो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको प्रोवाइड करा देंगे उससे रिलेटेड डिजीज। डिजीज से क्वेश्चन हर साल आता है, बायोलॉजी का है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है रेलवे में, तो इसीलिए आप ये चारों पांचों को याद कर लीजिए। चलिए, thank you for watching, share and subscribe my channel, और लाइक बटन दबाना नहीं भूलिएगा, ठीक है।